Hello everyone, welcome to my YouTube channel science with rishu. कल बीईओ का पेपर हुआ है, आज हम लोग उसकी answer key डिस्कस करेंगे। तो ये सेट जो है ये सीरीज सी है, इसके क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि क्या आंसर्स हैं उनके। तो इस सीरीज़ में पहला क्वेश्चन जो है ये फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में कन्वर्ट करने वाला है। साइंस के क्वेश्चन हम लोग अलग से एक वीडियो बनाएँगे जिसमें उसको ब्रीफली डिस्कस किया जाएगा, इसमें आप केवल आंसर्स मैच कर लीजिए। तो फर्स्ट की बात करें तो फर्स्ट का आंसर है ए 93.3 degree Celsius. Question number second की बात करते हैं तो उसमें है ऑप्शन नंबर डी, थर्ड में ऑप्शन नंबर ए, फोर्थ में जहाँ ऑप्शन नंबर सी, फिफ्थ में ऑप्शन नंबर है सी, ये करेक्ट है। सिक्स्थ में है ऑप्शन नंबर बी, सेवेंथ में ये रीजनिंग के क्वेश्चंस कुछ आए थे उसका करेक्ट हो जाएगा सेवेंथ का सी ट्वेंटी एट, एट्थ में बहू का रिश्ता निकल कर आएगा, नाइन्थ में नवंबर आंसर होगा, टेंथ में ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, इसका थर्टीन होगा। इसमें प्लस करते हुए जा रहे थे एक एक दो दो तीन करके, इसमें option number B thirteen answer सही होगा। फिर कुछ करंट के क्वेश्चन आए, इलेवेंथ में थ-, ये सी वाला थर्ड वाला ऑप्शन सही होगा, ट्वेल्थ में कोनेरू हम्पी, थर्टीन में इसमें एसडीजी से क्वेश्चन आया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट से, इसका ऑप्शन हो जाएगा केरल। फोर्टीन में मेडागास्कर जिसमें ऑपरेशन वेनिला है, फिफ्टींथ में ऑप्शन नंबर डी, सिक्सटींथ का ऑप्शन नंबर डी जिसमें चमेरा है, सेवनटीन्थ में ऑप्शन नंबर ए, एटीन्थ में महाराष्ट्र आंसर है जिसमें जनगणना के हिसाब से पूछा है और एरिया के वाइज पूछा है, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। नाइनटीन्थ में जनजातियां हैं, इसका ऑप्शन नंबर बी। ट्वेंटी इसमें पहाड़ियों के बारे में पूछा है, इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। उसके बाद आते हैं ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी वन में ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी टू में इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। ट्वेंटी थ्री में ये साइंस का क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। ये भी साइंस का क्वेश्चन है। ट्वेंटी फोर में इसे पूछा गया है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट कौन से होते हैं, तो आयरन होता है, कॉपर होता है, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम नहीं होता है, मैग्नीज होता है, इसमें ये को-, हो जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया था ये, अगर थोड़ी सी नॉलेज होती तो इसमें समझ में आ जाता कि हीमोग्लोबिन के बारे में पूछा है तो इस हीमोग्लोबिन जो होता है वो हमारा बेसिक में आता है, क्योंकि ब्लड हमारा बेसिक होता है ना, तो इस हिसाब से आप लगा सकते थे कि option number C will be the correct answer. And question number twenty six में एक टेस्ट पूछा हुआ है, तो वो डायबिटीज़ के लिए होता है ये टेस्ट। ट्वेंटी सेवन में option number C will be the correct, and twenty seven में आते हैं तो डी हो जाएगा आंसर। ट्वेंटी एट में डी ट्वेंटी नाइन्थ में three four one two will be the right answer, three four one two will be the right answer, option number C. इसमें पूछा गया है कि किसमें जो मध्य वित्तीय संबंधों को किसमें रखा जाता है, राज्य और केंद्र के, तो इसमें हो जाएगा भाग ग्यारह। थर्टी वन में मैथ्स के क्वेश्चन के यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग कंबाइन आई हुई है, तो इसमें थर्टी वन में आंसर आ जाएगा आपका सेवेंटी थ्री, थर्टी टू में आ जाएगा Q R S U, thirty three का आंसर आएगा बृहस्पतिवार, थर्टी फोर का आंसर होगा ट्वेंटी सेवन, ये पाँच इंटू एक करके और छः इंटू एक करके छः और पाँच ग्यारह मिलाया गया है, ठीक है, इस हिसाब से आंसर हो जाएगा twenty seven. Question number thirty five में answer will be thirty five years, thirty six का आंसर टू आएगा। थर्टी सेवन की बात करते हैं, थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा, ये चक्रीय चतुर्भुज के हिसाब से बनेगा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में, तब इसका आंसर आ जाएगा फिफ्टी। थर्टी एट का आंसर होगा एटी फोर। थर्टी नाइन का है बी तमिलनाडु, जिसमें शीर्ष सूचकांक की बात करी गई है। फोर्टी में आंसर हो जाएगा बी वाला करेक्ट होगा। उसके बाद फोर्टी वन में दो हज़ार चौबीस, फोर्टी टू में डी ऑप्शन करेक्ट होगा, फोर्टी थ्री में चार दो एक तीन, A option will be the correct option. उसके बाद फोर्टी फोर में इनमें ये चंद्रगुप्त मतलब गुप्त साम्राज्य की वाइफ के बारे में दिया हुआ है, कौन किसकी वाइफ थी, तो इसमें ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा तीन एक दो चार। फोर्टी फाइव में बुक पूछी गई है, तो इसमें ये वाली हो जाएगी तहजीब उल अखलाक, ये सर सैयद अहमद खान ने लिखी थी। फोर्टी सिक्स में आए तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी सेवन में option A will be the correct option. Forty nine का सी, फिफ्टी का बी, इसमें डलहौजी की नीति के बारे में पूछा है। फिफ्टी वन में ए ऑप्शन हो जाएगा, फिफ्टी टू में सी है और फिफ्टी थ्री में इसमें रेट पूछा हुआ है तो फाइव पॉइंट वन फाइव और फोर पॉइंट नाइन। फिफ्टी फोर में थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा one and three. Fifty five में नोएडा आंसर होगा। फिफ्टी सिक्स में यूपी का बुंदेलखंड क्षेत्र है, वो अभिशाप माना जाता है। उसके बाद फिफ्टी सेवन में बुलंदशहर चीनी मिट्टी के लिए नहीं होता है। फिफ्टी एट में सोनभद्र सही आंसर होगा। फिफ्टी नाइन में ये साइंस का क्वेश्चन फिर एक आया है, इसमें राइजोबियम हो जाएगा। सिक्सटी वन का थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था, इसमें इनकी जो उपाधियां हैं उसके बारे में पूछा है। सिक्सटी टू में थर्ड ऑप्शन एक और दो दोनों, ग्रीन पीस इंडिया वाले में सबसे ज़्यादा प्रदूषित में झरिया आ जाएगा, झारखंड का ये। उसके बाद आते हैं सिक्सटी फोर में वन एंड टू दोनों हो जाएंगे।
सिक्सटी फाइव में यहाँ पर इनकी कैपिटल्स पूछी गई हैं, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी सिक्स में जापान के जो आइलैंड होते हैं, उनको पूछा गया है, option D will be the correct answer. Sixty seven में ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा। सिक्सटी एट में आए, इसमें इन्होंने डैम पूछे कि कौन सा कहाँ पर है तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी नाइन का सी करेक्ट होगा, एक और दो दोनों। सेवेंटी की बात करते हैं, इसमें ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ये वाला। उसके बाद रेलगाड़ी, यहाँ पर फिर मैथ्स के क्वेश्चन आए ट्रेन वाले, तो इसमें ऑप्शन सौ मीटर आएगा आंसर। उसके बाद सेवेंटी टू में ऑप्शन ट्वेंटी परसेंट आएगा, ट्वेंटी परसेंट गेन के साथ। सेवेंटी थ्री में आठ हज़ार आंसर आएगा। सेवेंटी फोर में थ्री पॉइंट थ्री परसेंट है। सेवेंटी फाइव में गुजरात आंसर हो जाएगा। सेवेंटी सेवन का आंसर एक दो तीन चार ऑल वाला होगा डी ऑप्शन। सेवेंटी एट की बात करें तो सहस सप्तशती संहिता जो होती है वो हमारी महाभारत को बोला जाता है। उसके बाद सेवेंटी नाइन इसका आंसर फोर्टीन होगा। एटी में option B will be the correct answer, ये बीएड का क्वेश्चन है। एटी वन में जो ये बैटल ऑफ कन्नौज हुआ था वो शेरशाह और हुमायूं के बीच में हुआ था। एटी टू का आंसर चौरी चौरा हो जाएगा। एटी थ्री में खुदीराम बोस। एटी फोर में कुकी विद्रोह था, ये अठारह सौ पचास से अठारह सौ बावन में हुआ था। एटी फाइव में बाल, ये एनी बेसेंट ने बोली थी ये चीज़, ये लाइन थी वो एनी बेसेंट की थी। फिर एटी सिक्स एक साइंस का क्वेश्चन है, ये काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया किया जा चुका है। तो इसमें क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन आंसर होगा। यूरिया के लिए बात करें तो ये हमारे, हमें पता है कि forty six forty six point six percent होता है, अगर रफली फोर्टी सिक्स भी ले लेते हैं तो भी निकल आएगा कि टू पॉइंट टू हो जाएगी एक किलो निकालने के लिए। फिर एटी एट की बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन बताया हुआ है, वन एंड टू सही हो जाएगा इसमें, क्योंकि अगर मिट्टी ऊसर है तो उसमें फसल नहीं उग सकती है, तो यहाँ से ये सही हो जाएगा। एटी नाइन में रिलायंस इंडस्ट्रीज आंसर हो जाएगा। नाइन्टी में रिहंद बांध होगा। नाइन्टी वन में कानपुर, नाइन्टी टू में सहारनपुर, नाइन्टी थ्री का option three will be the correct answer. Ninety four का बी, नाइन्टी फाइव का नाट्य शास्त्र होगा। नाइन्टी सिक्स जिसमें अस्पृश्यता के बारे में पूछा है उसमें ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नाइन्टी सेवन जहाँ पर स्वच्छ भारत अभियान के बारे में बात बोल रहे हैं तो इसमें ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नाइन्टी एट में राटर्स बिल्डिंग आंसर हो जाएगा। नाइन्टी नाइन में खसरे से आज भी कॉन्गो जो है वो ज़्यादा प्रभावित है अफ्रीका में। उसके बाद आते हैं हंड्रेड पे। हंड्रेड में हो जाएगा आंसर आपका नाइजर होगा आंसर। जो ग्रैमी अवार्ड मिला है वो बिकमिंग को मिला है, बिकमिंग को मिला है। उसके बाद इसमें रैंकिंग पूछी गई है तो यूएसए जो है वो आपका थर्ड नंबर पर है, थर्ड नंबर पर।
103 में ये करेक्ट हो जाएगा थर्ड ऑप्शन एक और दो दोनों। यहाँ पर क्या होगा, 104 में जो पूछा गया है ये 2019 में हुई थी मैड्रिड में, उसके बाद 2020 में हुई थी ग्लासगो में। अजरबैजान की जो कैपिटल है वो कहाँ पर है, तो वो कैस्पियन सी के पास में है। उसके बाद 106 में आते हैं, 106 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। दक्षिणी घास के मैदान वगैरह पूछेगा, अगर इसमें एक भी पता था कि वेल्ड कहाँ पर है, अफ्रीका में है, तो ये पता चल जाएगा। 107 का जम्मू, 108 का ऑप्शन नंबर डी, 109 में नवेली है, 110 में इंद्रावती है, वो गोदावरी की होती है। 111 में जवाई परियोजना है जो कि राजस्थान की है। 112 में ऑप्शन नंबर ए, 113 में कड़प्पा हो जाएगा। फिर आते हैं हम लोग 114 में ऑप्शन ए हो जाएगा। 115 में प्रयागराज है, 116 में 1986 है, 117 में ऑप्शन नंबर डी, सबसे आखिरी में उत्तर प्रदेश, सबसे पहले बिहार। और 118 में फिर से साइंस का क्वेश्चन आया है, option number three will be the correct answer. 119 ये भी साइंस का क्वेश्चन है, इसमें माइक्रोराइजिया की पूछा जाता है, तो वो जो होता है कि ऐसे प्लांट है वो अपने रूट्स अगर खो दे रहा है तो खाना किस तरीके से लेगा, तो इसमें क्या होता है कि फंगाई आके चिपक जाती है इसमें पूरा, तो तब ये खाना ले सकता है आराम से। तो ये एक सिम्बायोटिक रिलेशन दिखाता है फंगाई और प्लांट्स के बीच में, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक सौ, क्वेश्चन नंबर लास्ट है ये 120। इसमें ये पता है कि हम लोग ए डी ई के जो होता है ये वाटर सॉल्यूबल होते नहीं होते हैं, केवल बी सी जो होता है बी सी ये केवल वाटर सॉल्यूबल होता है, तो के नहीं होता है, तो ये वाला हो जाएगा। ये आपकी पूरी answer key थी 120 क्वेश्चन की, मिला के बताइएगा आपके कितने सही हुए। Thank you.